नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का टू The Point channel में स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में यूपी टेट एग्जाम के लिए हिंदी का प्रीवियस ईयर का प्रश्न पत्र लेकर आए हैं। आप लोग इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए। यह 2018 का प्रश्न पत्र है। आप लोग देखिए किस प्रकार के प्रश्न पूछे गए हैं, क्योंकि दोस्तों इसी प्रकार के प्रश्न आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा, इसलिए आप लोग इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए और एक एक प्रश्न का उत्तर आप लोग जरूर बताइए। चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, प्रागैतिहासिक में किस उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? आप लोग बताइए, प्रा, प्राक, प्राग या प्रागैति, इसमें कौन सा उपसर्ग लगा है आपको बताना है। देखिए दोस्तों, उपसर्ग किसे कहते हैं? जो शब्दों के प्रारंभ में जुड़ते हैं, और प्रत्यय किसे कहते हैं? जो शब्दों के अंत में लगते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर कौन सा उपसर्ग लगा हुआ है प्रागैतिहासिक में? आपका सही जवाब क्या है? प्राक उपसर्ग लगा हुआ है, इसको ध्यान रखिएगा। यहाँ पर आपका दूसरा विकल्प बिल्कुल सही है। प्रागैतिहासिक में दोस्तों प्राक उपसर्ग लगा हुआ है। ठीक है, इसका संधि विच्छेद क्या होता है? प्राक धन ऐतिहासिक बराबर क्या होता है? प्रागैतिहासिक होता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। तुलसीदास किसकी कविता है आपको यह बताना है। हरिवंश राय बच्चन, मुक्तिबोध, अज्ञेय, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है? देखिए दोस्तों, तुलसीदास जो है ये सूर्यकांत त्रिपाठी निराला द्वारा लिखा गया है, इसको ध्यान रखिएगा। यहाँ पर आपका चौथा विकल्प बिल्कुल सही है। इनकी अन्य कृतियों की बात करें दोस्तों तो ध्यान रखिएगा अनामिका, परिमल, गीतिका, ये सभी दोस्तों सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी द्वारा ही लिखा गया है। यहाँ पर आपका चौथा विकल्प बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, बहिष्कार का संधि विच्छेद क्या होता है बताना है। देखिए दोस्तों, बहिष्कार का संधि विच्छेद होता है बहिः धनकार बराबर क्या होता है? बहिष्कार होता है। ठीक है, पूछा जाए बहिष्कार में कौन सी संधि है तो इसमें दोस्तों विसर्ग संधि है, इसको ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। सभी प्रश्न आप लोग ध्यान से देखते चलिए। अगला प्रश्न है, वैदेही वनवास, वैदेही वनवास किसकी रचना है आपको बताना है। मैथिली शरण गुप्त, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध, रामधारी सिंह दिनकर, श्रीधर पाठक। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है? देखिए दोस्तों, वैदेही वनवास ये दोस्तों अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध की रचना है। ठीक है, इन्होंने दोस्तों 1941 में इसकी रचना की थी, इसको ध्यान रखिएगा। इनकी अन्य रचनाओं की बात करें दोस्तों, जैसे प्रिय प्रवास है, कवि सम्राट है और परिजात है, रस कलश है, ये सभी दोस्तों इनकी रचनाएं हैं। अगला प्रश्न देखेंगे, निम्न में से पुल्लिंग शब्द का चयन कीजिए। कौन सा पुल्लिंग शब्द है? पखावज, पहिया, लिखावट, मझधार। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है? पहिया दोस्तों क्या है? ये एक पुल्लिंग शब्द है, इसको ध्यान रखिएगा। यहाँ पर आपका दूसरा विकल्प बिल्कुल सही है। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। आप लोग ध्यान से देखते चलिए कैसे प्रश्न पूछे गए हैं। आगे दोस्तों गद्यांश दिया गया है, इसको पढ़कर उत्तर देना है। तो चलिए पहले प्रश्न को देखते हैं, उसके बाद गद्यांश में से आंसर ढूंढते हैं। संप्रेषण कला का क्या नहीं है? संप्रेषण कला क्या नहीं है आपको बताना है। क्या प्रभावशाली भाषा नहीं है, या अलंकरण नहीं है, या आत्मविश्वास, विचारों और भावनाओं को व्यक्त करना। तो गद्यांश में आप देखेंगे ध्यान से दोस्तों, यहाँ पर लिखा गया है कि आत्मविश्वास, विषय की अच्छी पकड़, प्रभावशाली भाषा में अपने विचारों और भावनाओं को व्यक्त करना ही संप्रेषण कला है। ठीक है, तो यहाँ पर संप्रेषण कला क्या है? यहाँ पर आप देखेंगे प्रभावशाली भाषा भी है, आत्मविश्वास भी है, विचारों और भावनाओं को व्यक्त करना भी ये संप्रेषण कला है। अलंकरण की बात यहाँ पर नहीं लिखा गया था, इसलिए जो है यहाँ पर अलंकरण ये संप्रेषण कला नहीं है। चलिए अगला प्रश्न है, संप्रेषण कला का विकास किससे होता है? ऑप्शन है अनायास, अभ्यास, भाषण, विषय की अच्छी पकड़। तो गद्यांश को आप जब ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर लिखा गया है जो निरंतर अभ्यास से निखारी जाती है, मतलब संप्रेषण कला जो है अभ्यास से निखारी जाती है। तो यहाँ पर आपका क्या सही हो जाएगा? अभ्यास बिल्कुल सही हो जाएगा, दूसरा विकल्प। तो इस प्रकार से दोस्तों प्रश्न पढ़ने के बाद जो है गद्यांश को आप देखेंगे तो कम समय में आप आंसर निकाल पाएंगे। निम्न में संयुक्त व्यंजन कौन सा नहीं है आपको यह बताना है। त्र है, या है, छ है या ज्ञा है। यहाँ पर कौन सा संयुक्त व्यंजन नहीं है? तो आप देख रहे हैं दोस्तों यह जो है ये संयुक्त व्यंजन नहीं है, त्र भी संयुक्त व्यंजन है, छ भी है और ज्ञा भी है, ये सभी दोस्तों संयुक्त व्यंजन है। ठीक है, लेकिन यह आपका ये संयुक्त व्यंजन नहीं है और आपको यही बताना था। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। सभी प्रश्न ध्यान से देखिए। मृत्युंजय पद में कौन सा समास है आपको यह बताना है। बहुव्रीहि, द्विगु, कर्मधारय, द्वंद्व। आप लोग बताइए इसमें कौन सा समास है। देखिए दोस्तों मृत्युंजय में कौन सा समास है? बहुव्रीहि समास है, इसको ध्यान रखिएगा। ठीक है, इसका समास विग्रह क्या होता है मृत्युंजय का? इसका समास विग्रह होता है मृत्यु पर विजय प्राप्त करने वाला, अर्थात भगवान शिव। ठीक है, तो यहाँ किसी तीसरे पद की ओर संकेत किया जा रहा है, इसलिए आपका यहाँ पर बहुव्रीहि समास हो जाएगा। चलिए अगला है, अलंकार में किस उपसर्ग का प्रयोग हुआ है आपको बताना है। अलन, अल, अल या अलम। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है? देखिए दोस्तों अलंकार का संधि विच्छेद क्या होता है? इसका संधि विच्छेद होता है अलम धनकार बराबर अलंकार। तो अलम यहाँ पर आपका क्या है? उपसर्ग है, इसको ध्यान रखिएगा। ठीक है, अलम क्या है? यहाँ पर आपका उपसर्ग है। इसका शाब्दिक अर्थ क्या होता है अलम का दोस्तों? इसका अर्थ होता है भूषण। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। सभी प्रश्न ध्यान से आप लोग देखते चलिए। यह पुस्तक किसकी है में रेखांकित शब्द का पद परिचय दीजिए। तो रेखांकित पद यहाँ पर यह क्या है आपको बताना है। गुणवाचक विशेषण है कि सार्वनामिक विशेषण है कि सर्वनाम या संबोधन अव्यय। तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा दोस्तों यह क्या है, एक सार्वनामिक विशेषण है। ठीक है, और एक वचन स्त्रीलिंग में है। तो यहाँ पर आपका दूसरा विकल्प बिल्कुल सही है। चलिए अगला प्रश्न है, विश्लेषण शब्द का विलोम क्या होता है आपको बताना है। विश्लेषण का विलोम क्या होगा? व्याख्या, विवेचन, संश्लेषण या विभाजित। आप लोग बताइए यहाँ पर सही जवाब क्या है। देखिए दोस्तों विश्लेषण शब्द का विलोम होता है संश्लेषण। यहाँ पर आपका तीसरा ऑप्शन बिल्कुल सही है। तो विलोम से भी प्रश्न पूछा जाएगा, आप लोग ध्यान से पूरा वीडियो देखते चलिए।
जिनका उच्चारण ऊपर के दांतों पर जीभ लगाने से होता है उसे क्या कहते हैं? मूर्धन्य, कंठ, दंत या अनुनासिक। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है? उसे दंत कहते हैं दोस्तों, इसको ध्यान रखिएगा। जिन ध्वनियों का उच्चारण ऊपर के दांतों पर जीभ लगाने से होता है उसे दंत ध्वनियां कहते हैं, ठीक है। जैसे त वर्ग की जो व्यंजन ध्वनियां हैं ये सभी दंत होती हैं। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। सभी प्रश्न आप लोग ध्यान से देखते चलिए। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से ऊष्म व्यंजन कौन से हैं आपको यह बताना है। ऑप्शन है च, छ, ज, श, ख, श, अ, ब, स, य, र, ल। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है? ऊष्म व्यंजन कौन कौन से हैं दोस्तों? श, ख, श, ह, ये आपके ऊष्म व्यंजन होते हैं। यहाँ पर आपका दूसरा विकल्प सही है, ठीक है, ये आपके ऊष्म व्यंजन है। और अंतःस्थ व्यंजन कौन होते हैं दोस्तों? या र लावा, या र लावा जो होते हैं वे अंतःस्थ व्यंजन होते हैं। तो इन्हें आप लोग ध्यान रखिएगा, इनसे प्रश्न आपसे जरूर पूछा जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है, सभी प्रश्न ध्यान से देखिए। अत्यधिक का विलोम क्या है आपको बताना है। अनधिगत, अत्यल्प, अत्याधिक, अनधीन। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है? देखिए दोस्तों, अत्यधिक का विलोम होता है अत्यल्प, इसको ध्यान रखिएगा। अत्यल्प का अर्थ क्या होता है? जितना कम हो सके, ठीक है। और अत्यधिक का अर्थ क्या होता है? अधिक मात्रा से भी ज्यादा। यहाँ पर आपका दूसरा ऑप्शन बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, रित का विलोम क्या है आपको बताना है। ऑप्शन है विकीर्ण, अनृत, वक्र, अनैक्य। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है? रित शब्द का विलोम दोस्तों अनृत होता है, इसको ध्यान रखिएगा। यहाँ पर आपका दूसरा ऑप्शन बिल्कुल सही है। संकल्प शब्द में उपसर्ग बताइए। संकल्प में क्या उपसर्ग लगा है? सन, सम, सक या संक। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है? देखिए दोस्तों, संकल्प में आपका सम उपसर्ग लगा हुआ है, इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है। इसका संधि विच्छेद क्या होता है संकल्प का? सम धन कल्प बराबर होता है संकल्प। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। मुझसे खड़ा भी हुआ नहीं जाता, इस वाक्य का वाच्य क्या होगा आपको बताना है। कर्तृवाच्य, भाववाच्य, कर्मवाच्य, अन्य। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है? देखिए दोस्तों, मुझसे खड़ा भी हुआ नहीं जाता, इसमें दोस्तों अस्वस्थता रूपी भाव प्रकट हो रहा है, इसलिए आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा? भाववाचक संज्ञा हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। तद्भव और उसके तत्सम का कौन सा मेल गलत है आपको बताना है। लुनाई लावण्यता, लौंग लवंग, आंत अंत्र, आयस आदेश। यहाँ पर कौन सा जोड़ा गलत है आपको यह बताना है। यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों, जो लिखा है लुनाई लावण्यता, यह गलत है। लुनाई का तत्सम क्या होता है? लवणता होता है, लावण्यता नहीं होता है, इसलिए आपका यह गलत है। लौंग का लवंग सही है, आंत का अंत्र दोस्तों नहीं होता, यह भी आपका गलत है, ठीक है। आंत का तत्सम क्या होता है? आंत्र होता है, अंत्र नहीं होता है, आंत्र होता है, ठीक है। तो यहाँ पर पहला और तीसरा दोनों गलत है, आयस का आदेश यहाँ पर सही है। चलिए आगे बढ़ेंगे, अगला प्रश्न देखेंगे।
लेखक और उसकी रचना का कौन सा जोड़ा गलत है आपको यह बताना है। स्कंदगुप्त लक्ष्मी नारायण मिश्र, संस्कृति के चार अध्याय, रामधारी सिंह दिनकर, रसज्ञ रंजन, आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी, अशोक के फूल, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है आपको बताना है कि कौन सा जोड़ा गलत है। यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों स्कंद गुप्त जो लिखा है ये लक्ष्मी नारायण मिश्र का नहीं है, इसको ध्यान रखिएगा। स्कंद गुप्त दोस्तों एक नाटक है, यह किसने लिखा है? जयशंकर प्रसाद ने लिखा है, इसको ध्यान रखिएगा। बाकी तीनों ऑप्शन यहाँ पर सही है। संस्कृति के चार अध्याय रामधारी सिंह दिनकर ने लिखा है, रसज्ञ रंजन आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी का है, अशोक के फूल हजारी प्रसाद द्विवेदी का है। कवि और उसकी रचना का कौन सा जोड़ा सही नहीं है आपको बताना है। परिमल सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, शिवराज भूषण भूषण, शब्द रसायन देव, उद्धव शतक भारतेंदु हरिश्चंद्र। यहाँ पर दोस्तों आप देखिए उद्धव शतक जो लिखा गया है यह भारतेंदु हरिश्चंद्र की रचना नहीं है, यह किसकी रचना है? यह जगन्नाथ दास रत्नाकर की रचना है, इसको ध्यान रखिएगा। यहाँ पर आपका चौथा ऑप्शन बिल्कुल सही है। लेखक और उसकी कृति के युग में कौन सा युग गलत है आपको बताना है। आर्यों का देश डॉक्टर संपूर्णानंद, बोलगा से गंगा राहुल सांकृत्यायन, सूरज का सातवां घोड़ा धर्मवीर भारती, दर्शन दिग्दर्शन रामचंद्र शुक्ल। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है? देखिए दोस्तों दर्शन दिग्दर्शन जो है ये रामचंद्र शुक्ल का नहीं है, दर्शन दिग्दर्शन दोस्तों ये राहुल सांकृत्यायन की एक पुस्तक है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका चौथा ऑप्शन सही नहीं है, यही आपको बताना था। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। विराम चिन्ह की दृष्टि से कौन सा वाक्य अशुद्ध है आपको बताना है। हाँ मेरा यही विचार है, वह ईमानदार, परिश्रमी, कर्मठ और मृदुभाषी है, उसके पास धन वैभव, नौकर चाकर आदि सभी कुछ था। आप हमारे घर आना चाहते हैं तो आइए, ठहरना चाहते हैं तो ठहरिए। यहाँ पर बताना है कौन सा अशुद्ध है विराम चिन्ह की दृष्टि से। तो पहला ही अशुद्ध है दोस्तों, यहाँ हाँ के बाद जो है अल्प विराम लगना चाहिए था, ठीक है, तब ये शुद्ध होता। तो हाँ मेरा यही विचार है, यह वाला जो है अल्प विराम की दृष्टि से अशुद्ध है, बाकी तीनों शुद्ध हैं। अगला प्रश्न है कौन सा शब्द भिन्न अर्थ और प्रकृति का है आपको बताना है। सनातन, चिरंतन, शाश्वत, अधुनातन। यहाँ पर कौन सा भिन्न है? तो आपका सही जवाब है दोस्तों अधुनातन। ये तीनों से भिन्न है दोस्तों। अधुनातन का अर्थ होता है आज तक का घटित काल, ठीक है, और सनातन, चिरंतन और शाश्वत, इन तीनों का अर्थ क्या होता है? इन तीनों का अर्थ निकलता है दोस्तों लंबे समय से चले आ रहे सतत कालखंड। यहाँ पर आपका चौथा ऑप्शन सही है। अगला है अर्वाचीन का विलोम शब्द क्या है आपको बताना है। अर्वाचीन शब्द का विलोम अधुनातन, प्राचीन, अद्यतन या सनातन। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है? आपका सही जवाब है दोस्तों प्राचीन होता है। अर्वाचीन शब्द का विलोम क्या होता है? प्राचीन होता है, इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है। और बात करें दोस्तों अद्यतन की, अद्यतन का विलोम क्या होता है? तो इसका अनद्यतन होता है, ठीक है। और अधुनातन का क्या होता है? अधुनातन का दोस्तों क्या होता है? पुरातन होता है। तो यहाँ पर आपका दूसरा ऑप्शन सही है।
व्याकरण की दृष्टि से कौन सा शब्द अशुद्ध है आपको बताना है। विभीषण, विरहणी, गृहिणी, जगत गुरु। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या है? देखिए दोस्तों, व्याकरण की दृष्टि से यहाँ पर विरहणी जो लिखा गया है यह अशुद्ध है। इसका शुद्ध रूप क्या होता है? इसका शुद्ध रूप होता है विरहिणी होता है। ठीक है, क्या होता है? विरहिणी होता है। यहाँ पर आपका दूसरा सही है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा युग्म गलत है आपको बताना है। मुट्ठी गर्म करना, रिश्वत देना, यह तो सही है। लुटिया डूबना, सारा काम चौपट होना, यह भी सही है। सब्ज बाग दिखलाना, हरा भरा करना, यह आपका सही नहीं है दोस्तों, यही आपको बताना था। चौथा है माई का लाल साहसी व्यक्ति, यह भी सही है। तो यहाँ पर सब्ज बाग दिखलाना का मतलब हरा भरा करना नहीं होता है, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है लालच देकर बहकाना। ठीक है, तो यहाँ पर तीसरा ऑप्शन गलत है। अगला देखेंगे, मेरी भव बाधा हरो राधा नागर सोए, जातन की झाई परे श्याम हरित दुत होए। उपरोक्त दोहे में कौन सा अलंकार है आपको बताना है। श्लेष, अन्योक्ति, यमक और रूपक। तो दोस्तों यहाँ पर ध्यान रखिएगा, यहाँ पर श्लेष अलंकार भी है और रूपक अलंकार भी है। ठीक है, दोनों यहाँ पर सही है, इसलिए यहाँ पर कॉमन अंक दिया गया था। चलिए आगे बढ़ेंगे। अगला प्रश्न क्या है? गौशाला में कौन सा समास है आपको बताना है। बहुव्रीहि, तत्पुरुष, द्वंद्व, दिगु। यहाँ पर कौन सा समास है? देखिए दोस्तों, गौशाला का समास विग्रह क्या होता है? गाय के लिए शाला। यहाँ पर कारक चिन्ह बीच में आ रहा है, यहाँ पर क्या हो जाएगा? तत्पुरुष समास होगा, इसको ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, देशभक्ति में कौन सा समास है आपको बताना है। तत्पुरुष, द्वंद्व, कर्मधारय, दिगु। यहाँ पर कौन सा समास है? देशभक्ति का समास विग्रह क्या होगा दोस्तों? इसका विग्रह हो जाएगा देश की भक्ति। यहाँ पर भी कारक चिन्ह आ रहा है बीच में, इसलिए आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा? तत्पुरुष समास हो जाएगा। तो इस प्रकार से दोस्तों आज का वीडियो यहाँ पर समाप्त होता है। यह वीडियो दोस्तों आपको कैसा लगा आप लोग कमेंट में लिखकर बताइए। अच्छा लगा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। अभी के लिए बस इतना ही। अब हम आपको नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।